Hello friends, welcome to Prep IAS। आप सभी लोगों का प्रेप IAS पे स्वागत है। फ्रेंड्स, इस सीरीज में हम लोग daily answer writing sessions conduct कर रहे हैं और सिस्टम कुछ इस तरह से है कि डेली 11 AM पे हम लोग दो क्वेश्चंस पोस्ट करते हैं। कहाँ पर? हमारे YouTube community पे और हमारे टेलीग्राम चैनल पे। और आपसे उम्मीद करते हैं, आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि आप उन दोनों क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करोगे और फिर 9 pm पे हम उनका यहाँ पे डिस्कशन कर रहे हैं और फिर उसके बाद आपको model answers भी मिलेंगे। अब आज का ये जो सेशन है इसमें हमने दो क्वेश्चन लिए हैं। एक क्वेश्चन सोसाइटी से है और दूसरा क्वेश्चन गवर्नेंस से बिलोंग करता है। अब वन बाय वन इन दोनों क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करेंगे। आपके जो भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो, मैं सबका डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा। अब जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका संबंध है सोसाइटी से। देखिए क्या क्वेश्चन पूछा गया है। यह क्वेश्चन 2018 में पूछा गया था, 15 marker. Globalization is generally said to promote cultural homogenization, but due to this cultural specificities appear to be strengthened in the Indian society, elucidate. तो ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब पहले हम इस क्वेश्चन को समझते हैं कि क्या पूछा गया है। जब हम ग्लोबलाइजेशन की बात करते हैं तो ऐसा माना जाता है कि उसकी वजह से कल्चरल होमोजेनाइजेशन प्रमोट होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि एक ही तरह का कल्चर आपको अलग-अलग कंट्री में देखने को मिलेगा। लेकिन जब हम इंडियन सोसाइटी की बात करते हैं तो यहाँ पर हमको कल्चरल स्पेसिफिसिटीज जो हैं वो स्ट्रेंथन होती हुई दिखती हैं। मतलब जो हमारा कल्चर है वो और स्ट्रेंथन होता हुआ दिखता है। इस चीज़ को हमको बताना है और यही क्वेश्चन पूछा गया है। अब हम देखेंगे कि कौन-कौन से डिफरेंट पार्ट्स हैं जो हमको एड्रेस करने होंगे। सबसे पहले हम इंट्रोड्यूस करेंगे, ऑब्वियस सी बात है। देन हम बताएंगे कि किस तरह से ग्लोबलाइजेशन की वजह से कल्चरल होमोजेनाइजेशन देखने को मिलता है। देन हमको बताना होगा कि किस तरह से इंडियन सोसाइटी में कल्चरल स्पेसिफिसिटीज जो हैं वो स्ट्रेंथन हो रही हैं। अब दोस्तों, अगर आपने सोसाइटी अच्छे से पढ़ी होगी तो जो फर्स्ट पॉइंट है इसमें हमने क्या बताया कि जो ग्लोबल कल्चर है वो किस तरह से डोमिनेट हो रहा है इंडियन कल्चर पे। जो सेकंड पॉइंट है उसमें हमने क्या बताया कि किस तरह से जो इंडियन कल्चर है वो डोमिनेट हो रहा है। अब एक तीसरी डायमेंशन और आती है, वो क्या है? Glocalization, means local plus global. इसमें मिक्स आपको देखने को मिलता है। अगर आप ये भी डायमेंशन बताएंगे तो आपको एक एज मिलेगी, आपको ज़्यादा नंबर मिलेंगे और फिर सबसे लास्ट में हम कंक्लूड कर देंगे। ठीक है, अब हम वन बाय वन इनको समझते हैं कि इसमें हमको क्या लिखना है।
जहाँ तक इंट्रोडक्शन की बात है तो सबसे अच्छा इंट्रोडक्शन क्या होगा कि आप डिफाइन करिए ग्लोबलाइजेशन क्या होता है। फ्रेंड्स, सोसाइटी में जितने भी टॉपिक दिए हुए हैं उन सबकी डेफिनेशन और उनके एग्जाम्पल्स आपको पता होने चाहिए, आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो जब हम ग्लोबलाइजेशन की बात करते हैं तो उसका मतलब क्या होता है, ये एक ऐसा प्रोसेस है जिससे जो डिफरेंट इकोनॉमीज हैं, सोसाइटी हैं, कंट्रीज हैं, उनके बीच की जो इंटरडिपेंडेंस है, इंटरकनेक्टेडनेस है, या फिर उनके बीच का जो इंटीग्रेशन है वो बढ़ता जाता है। तो ये आपको डिफाइन करना होगा एंड फ्रेंड्स ये डेफिनेशन आपको याद होनी ही चाहिए। अब अगला पॉइंट आता है कि किस तरह से ग्लोबलाइजेशन जो है कल्चरल होमोजेनाइजेशन को प्रमोट करता है। आपको एग्जाम्पल देने होंगे, जैसे कि न्यूक्लियर फैमिली। आप देखिए इंडिया में पहले जॉइंट फैमिली होती थी, लेकिन अब हमको nuclear family specially urban areas में ज़्यादा देखने को मिलती है। नई तरह की रिलेशनशिप देखने को मिलती है, जैसे कि लिव इन रिलेशनशिप, ठीक है, ये भी आप लिख सकते हैं। देन नए नए फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जा रहे हैं, friendship day, father's day, mother's day, Valentine day, इसको आप यहाँ पे कोट कर सकते हो। आप बात कर सकते हो कि नई नई चॉइसेस आ गई हैं ड्रेस में, जीन्स टी शर्ट ज़्यादा लोग पहनना पसंद करते हैं। हर जगह आपको मैकडी, के एफ सी मिल जाएंगे और इससे हो क्या रहा है, फूड का होमोजेनाइजेशन हो रहा है। आपको एक ही तरह का फूड भारत के अलग-अलग कोनों में मिलेगा, ठीक है। देन आप बात कर सकते हो एंटरटेनमेंट की। पहले सिनेमा हॉल्स मिलते थे, लेकिन अब हमें मल्टीप्लेक्स थिएटर्स देखने को मिलते हैं। आप इंग्लिश लैंग्वेज की बात कर सकते हो कि अब वो एक होमोजेनाइज्ड लैंग्वेज बन गई है इंडिया में, बहुत सारे लोग उसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये एक डायमेंशन है जो हमने कवर कर ली है। अब अगली डायमेंशन क्या थी कि किस तरह से इंडियन सोसाइटी का जो कल्चर है वो स्ट्रेंथन हो रहा है। अब यहाँ पे आप काफ़ी सारे एग्जाम्पल दे सकते हो, जैसे कि नॉर्थ ईस्ट के जो फेस्टिवल्स हैं वो काफ़ी प्रमोट हो रहे हैं, संगाई फेस्टिवल, लोसार फेस्टिवल। जो हमारा योगा है वो पूरे ग्लोब में फेमस है, इंटरनेशनल योगा डे 21 जून वो सेलिब्रेट किया जाता है। आप आर्ट ऑफ लिविंग की बात कर सकते हैं, आप आयुर्वेद की बात कर सकते हैं। ये इंडियन कल्चर है, ट्रेडिशन है जो अब काफ़ी बड़े लेवल पे प्रमोट हो रहा है। आप बात कर सकते हैं कि फिर से रिलीजन और कास्ट की जो आइडेंटिटी है वो प्रमोट हो रही है। पॉलिटिक्स में रिलीजन का, कास्ट का काफ़ी ज़्यादा यूज हो रहा है। आप बता सकते हैं कि किस, जिस तरह से ग्लोबल टूरिज्म बढ़ रहा है, ई कॉमर्स वगैरह बढ़ रहा है, तो उससे जो हमारी लोकल क्राफ्ट है, आर्ट्स हैं, ट्रेडिशंस हैं, वो प्रमोट हो रही हैं, ठीक है। आप बात कर सकते हो इंडियन फेस्टिवल्स की, जैसे कि होली, दिवाली, ये आज भी हम बड़ी धूमधाम से मनाते हैं, ठीक है। तो इस तरह के एग्जाम्पल्स आपको यहाँ पे देने होंगे। अगला पार्ट क्या आता है, ग्लोकलाइजेशन। यहाँ पे आपको वो एग्जाम्पल देने होंगे जहाँ पे ग्लोबल प्लस लोकल का मिक्स आपको देखने को मिलता है। जैसे कि मैकडोनल्ड अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको पनीर टिक्का बर्गर मिल जाएगा, लेकिन ये चीज़ आपको कहीं और नहीं मिलेगी। तो इसका मतलब क्या है कि जो ग्लोबल कल्चर है उसमें इंडियन एलिमेंट जो हैं वो घुस गए हैं।
आप ये भी एग्जाम्पल दे सकते हैं कि किस तरह से जो फॉरेन मूवीज़ आती हैं उनकी डबिंग होती है लोकल लैंग्वेज में, भोजपुरी में मिल जाएगी, हिंदी में मिल जाएगी, मलयालम में मिल जाएगी, ठीक है। आप इको फ्रेंडली फेस्टिवल्स की बात कर सकते हैं, जैसे कि होली में हम बोलते हैं कि हम, अ, इको फ्रेंडली कलर्स का यूज़ करेंगे, ठीक है। रूपी सिंबल की आप बात कर सकते हैं जो चेंज हुआ है, तो ये सब एग्जाम्पल होंगे ग्लोबलाइजेशन के। अब दोस्तों इसके बाद आपको कंक्लूड करना होगा, काफ़ी तरह से आप कंक्लूड कर सकते हो। आप ये भी बता सकते हो कि हालाँकि वेस्टर्न कल्चर का इन्फ्लुएंस हमको देखने को मिलता है इंडियन कल्चर पे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो इंडियन कल्चर को रिप्लेस कर रहा है, बल्कि हमको एक मिक्स देखने को मिलता है। आप नेगेटिव इफेक्ट भी बता सकते हैं कि जिस तरह से कास्ट रिलीजन प्रमोट हो रहा है तो इससे, अ, हार्मोनी और पीस पे एक नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है, ये भी आप कंक्लूड कर सकते हो। सभी से आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। अब दोस्तों ये पहला क्वेश्चन तो खत्म हो गया है। अब हम आते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ जो कि गवर्नेंस से है। देखिए इसमें क्या पूछा गया है। ये क्वेश्चन 2019 में पूछा गया था, ये भी एक 15 मार्कर है। The need for cooperation among various service sectors has been an inherent component of development discourse. ठीक है, मतलब जो डिफरेंट सर्विस सेक्टर होते हैं उनके बीच में कोऑपरेशन होना चाहिए। Partnership bridges the gap among the sectors. In sectors के बीच में जो गैप है उसको दूर करने के लिए आपको पार्टनरशिप करनी होगी। It also sets in motion a culture of collaboration and team spirit. ठीक है, ये एक स्टेटमेंट दिया गया है और फिर पूछा गया है in the light of statements above examine India's development process. ठीक है, तो काफी लोगों को क्वेश्चन समझ में नहीं आया होगा, मैं समझ सकता हूं, कोई इशू नहीं है, हम इसको अच्छे से समझेंगे। देखिए दोस्तों, अगर आप आखिरी लाइन देखेंगे तो उसमें क्या बताया हुआ है कि in the light of statement above examine India's development process. जब आप किसी चीज़ को एग्जामिन करते हो तो आप क्या करते हो, आप उसके पॉजिटिव बताते हो, आप उसके निगेटिव बताते हो। तो वही आपको यहाँ करना है कि जो इंडिया का डेवलपमेंट प्रोसेस है उसके पॉजिटिव पॉइंट्स आपको लिखने हैं और उसके निगेटिव पॉइंट्स भी आपको लिखने हैं। लेकिन कहानी यहीं पे ख़त्म नहीं होगी। जहाँ तक पॉजिटिव बात चीज़ें हैं वो तो पॉजिटिव ही रहेंगी, आप कुछ नहीं कर सकते, लेकिन जो निगेटिव चीज़ें हैं उनको किस तरह से सुधारा जाए, उसका क्या सोल्यूशन है, ये आपको दिया गया है ऊपर। और वो सोल्यूशन क्या है कि जो सर्विस सेक्टर है उनके बीच में कोऑपरेशन होना चाहिए, उनके बीच में पार्टनरशिप होनी चाहिए, उनके बीच में कोलैबोरेशन होना चाहिए, उनके बीच में टीम स्पिरिट होनी चाहिए, तभी जो निगेटिव्स हैं वो दूर हो पाएँगे। तो ये सब चीज़ें आपको इस क्वेश्चन में बतानी है।
शुरुआत की गई है नीड फॉर कोऑपरेशन, मतलब जो डिफरेंट सर्विस सेक्टर है उनके बीच में कोऑपरेशन होना चाहिए, इसको भी आपको हाईलाइट करना होगा। अब दोस्तों हम वन बाय वन देखते हैं कि क्या इसके डिफरेंट पार्ट्स बनते हैं जो हमको एड्रेस करने होंगे। सबसे पहला आपको इंट्रोड्यूस करना होगा, ऑब्वियस सी बात है। देन देखिए यहाँ पे बात की गई है कि सर्विस सेक्टर की, तो पहले आप बताइए तो सही कि वो होता क्या है, कुछ एग्जाम्पल्स आपको देने होंगे। देन बात की गई है उनके बीच में कोऑपरेशन की, तो आप बताइए कि कोऑपरेशन क्यों जरूरी है, ठीक है। फिर आपको बताना होगा कि इस कोऑपरेशन के फायदे क्या होते हैं, क्या गवर्नमेंट ने अभी तक कोई इनिशिएटिव लिए हैं, आपको वो एग्जाम्पल देने होंगे। देन आप बताइए कि जो इंडिया का डेवलपमेंट प्रोसेस है उसके पॉजिटिव चीज़ें क्या हैं, उसकी निगेटिव चीज़ें क्या हैं। फिर आपको सोल्यूशन देने होंगे, ठीक है, जैसा कि मैंने आपको समझाया था, और फिर आपको कंक्लूड करना होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मेंशन करनी होगी। अब हम वन बाय वन इनको ब्रीफ में देखते हैं। सबसे पहला जहाँ तक इंट्रोडक्शन की बात है, आप सर्विस सेक्टर की इंपॉर्टेंस बता सकते हैं। अगर आप लिख सकते हैं कि जीडीपी में मोर देन 50% का कंट्रीब्यूशन इस सेक्टर से होता है, ये काफ़ी अच्छा इंट्रोडक्शन होगा। देन आप बताइए कि सर्विस सेक्टर क्या होते हैं, उसके एग्जाम्पल दीजिए, जैसे कि एजुकेशन हो गया, हेल्थ हो गया, फाइनेंशियल सर्विसेज हो गई। ये बेसिकली जो 12 चैंपियन सेक्टर्स हैं उनकी लिस्ट है, ठीक है। इनमें से आप कुछ सेक्टर्स यहाँ पे लिख सकते हैं कि ये डिफरेंट सर्विस सेक्टर होते हैं। अब आता है कि इसमें कोऑपरेशन की जरूरत क्या है। फ्रेंड्स देखिए, ये जो सर्विस सेक्टर हैं ये आपस में इंटरलिंक्ड हैं, इंटरडिपेंडेंट है। ऐसा नहीं होगा कि आप केवल हेल्थ पे फोकस करिए, क्योंकि केवल हेल्थ पे फोकस करेंगे और एजुकेशन पे फोकस नहीं करेंगे तो बात नहीं बनेगी, कोई मतलब नहीं निकलेगा। इसलिए ये डिफरेंट जो सेक्टर्स हैं इनके बीच में कोऑपरेशन होना चाहिए, इसको आप यहाँ पे समझाना होगा, ठीक है। अब अगला क्या आता है कि आपको वो इनिशिएटिव बताने होंगे जहां पे सेक्टर के बीच में कोऑपरेशन इंश्योर किया गया है और हमको उसके फायदे मिले हैं, उसके बेनिफिट आपको बताने होंगे। काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हैं। आप जैम ट्रिनिटी की बात कर सकते हैं, जन धन, आधार, मोबाइल, इसमें तीन सेक्टर को जोड़ा गया है। आप भारत माला की बात कर सकते हैं, इसमें कंस्ट्रक्शन सेक्टर, टूरिज्म, ट्रांसपोर्टेशन सबको लिंक किया गया है। आप भारत नेट की बात कर सकते हैं, मिड डे मील की बात कर सकते हैं। तो जब हम डिफरेंट सेक्टर्स को जोड़ देते हैं तो उसका हमको काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिलता है। इसके अलावा आप इंडियन गवर्नमेंट के जो चैंपियन सर्विस सेक्टर हैं उनको भी यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे बतानी होगी। अब उसके बाद आप बताइए कि जो इंडिया का डेवलपमेंट प्रोसेस है उसमें क्या पॉजिटिव चीज़ें हुई हैं, तो काफ़ी कुछ हुई हैं। आप बता सकते हैं कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ी है, काफ़ी लोग पॉवर्टी लाइन से बाहर आए हैं, हमने फूड सिक्योरिटी अचीव की है, तो ये सब तो पॉजिटिव चीज़ें हैं। अब आपको कुछ निगेटिव चीज़ें भी बतानी होगी, जैसे कि रीजनल इम्बैलेंस है, जो हमारा रूरल एरिया है वो काफ़ी पिछड़ा हुआ है, इनकम में इनइक्वलिटी है, काफ़ी लोगों को जो बेसिक सर्विसेज हैं वो ही मिल नहीं पाती हैं, ठीक है। जो हमारा ग्रोथ मॉडल है उससे एनवायरनमेंट पे काफ़ी बुरा प्रभाव पड़ता है। आप बता सकते हो lack of employment, jobless growth, तो ये सारे पॉइंट्स आप यहाँ पे लिख सकते हो। और फिर आप लिखोगे कि ये जितने भी निगेटिव हैं ये क्यों हो रहे हैं, क्योंकि जो डिफरेंट सर्विस सेक्टर हैं इनके बीच में कोऑपरेशन नहीं है, इनके बीच में काफ़ी गैप है, इनके बीच में पार्टनरशिप नहीं है। तो हमको इंश्योर करना होगा कि जो डिफरेंट सेक्टर हैं इनके बीच में पार्टनरशिप हो। तो अब आपको सारे मेजर्स लिखने होंगे, जैसे कि डिसेंट्रलाइज प्लानिंग होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि आइसोलेशन में पॉलिसी बन रही है, सारे सेक्टर्स को हमको पार्टनर बनाना होगा, सबको कोलैबोरेट करना होगा, ठीक है। जैसे कि जब हम बात करते हैं एनर्जी की, तो इससे जुड़े जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं उन सबको एक ही प्लेटफॉर्म पे आना होगा और एक पॉलिसी बनानी होगी। आप ये भी बता सकते हैं कि जो एजुकेशन है, हेल्थ केयर है, जहाँ पे प्राइवेट सेक्टर इतना फोकस नहीं करता है, वहाँ पे स्टेट को ज़्यादा फोकस करना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह के जो डिफरेंट मेजर्स हैं वो आपको यहाँ पे बताने होंगे। लास्ट पार्ट आता है कंक्लूजन। किस तरह से करोगे, काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आप लिख सकते हो। आप ये बता सकते हो कि जो सर्विस सेक्टर है उस पर हमको फोकस करना होगा, जो उसके इश्यूज हैं उनको आइडेंटिफाई करो, उसको दूर करो, और जो भी रिफॉर्म्स लाने होंगे वो हमको लाने चाहिए। आप ये भी बता सकते हो कि अगर हम पार्टिसिपेशन इंश्योर करेंगे, अगर हम कोलैबोरेशन इंश्योर करेंगे, तो उससे हमको सस्टेनेबल ग्रोथ मिलेगी, उससे हमको इंक्लूसिव डेवलपमेंट मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप कंक्लूड कर सकते हो। फ्रेंड्स, यहाँ पे दोनों ही क्वेश्चन मैंने डिस्कस कर लिए हैं। आपके जो भी डाउट्स हो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो। अब एक लर्नर की कॉपी मैं यहाँ पे आपके सामने डिस्कस कर रहा हूँ। इन्होंने केवल फर्स्ट क्वेश्चन ही अटेम्प्ट किया था सोसाइटी वाला, तो देखते हैं कि उसमें क्या-क्या इंप्रूवमेंट हो सकता है। अब देखिए, आ, इन्होंने क्या किया है कि जो इंट्रोडक्शन किया है वो काफ़ी लंबा किया है। सबसे पहले तो, तो हमको इंट्रोडक्शन 3 से 4 लाइनों के अंदर ही करना है। फ्रेंड्स, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि मैंने एक वीडियो बनाया था कि किस तरह से हमको आंसर्स लिखने हैं, हमारे चैनल पे वो वीडियो अवेलेबल है, आप एक बार उसको देखिएगा तो आपको स्ट्रक्चर वहाँ पे समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़, इन्होंने इंट्रोडक्शन काफ़ी लंबा लिखा है, वो नहीं लिखना है, आपको 3 से 4 लाइन में इसको कंप्लीट करना है। देन काफ़ी सारी ग्रामेटिकल एरर्स यहाँ पे देखने को मिल रही हैं, ठीक है, वो आपको अवॉइड करनी है। देन जो डेफिनेशन लिखी गई है ग्लोबलाइजेशन की, वो एक सही डेफिनेशन नहीं है, आपको एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन लिखनी होगी, क्योंकि सोसाइटी में काफ़ी कम टॉपिक्स हैं, उन सब की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। देन यहाँ पे समझाया गया है कि 1991 के बाद किस तरह से मार्केट ओपन होता है और फॉरेन ब्रांड प्रोडक्ट्स इंडिया में आते हैं। देखिए दोस्तों, ये इस क्वेश्चन की डिमांड नहीं है, ये एक अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन है जो आपको अवॉइड करनी है। आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं लिखनी है जो नहीं पूछी गई है, क्योंकि इससे होगा क्या कि जो चीज़ पूछी गई है उसके लिए आपके पास ना तो टाइम होगा ना स्पेस होगा, तो अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन आपको नहीं लिखनी है। अब देखिए यहाँ पे काफ़ी लंबा एक पैराग्राफ लिखा गया है। फ्रेंड्स, आपको लॉन्ग पैराग्राफ्स नहीं लिखने हैं, शॉर्ट पैराग्राफ लिखिए। और मैं तो आपको रिकमेंड करूंगा कि आप हेडिंग और बुलेट पॉइंट फॉर्मेट को यूज़ करो, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। अब दोस्तों ये जितने भी पॉइंट इन्होंने लिखे हैं ये सब जनरल पॉइंट है या फिर पेरीफेरल पॉइंट्स हैं। जो क्वेश्चन पूछा गया है उसको एड्रेस नहीं किया गया है। आप एक बार मेरा एक्सप्लेनेशन देखिएगा, वो कोई भी पॉइंट आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा, किसी भी तरह का एग्जाम्पल यहाँ पे नहीं दिया गया है, तो ये अप्रोच सही अप्रोच नहीं है। देन इसके बाद देखिए, आ, ये वही पैराग्राफ कंटिन्यू हो रहा है और यहाँ पे आपको कंक्लूजन नहीं देखने को मिल रहा है, कंक्लूजन मिसिंग है। ठीक है, तो ऐसा आपको नहीं करना है, हर क्वेश्चन में आपको कंक्लूजन लिखना है, सबसे पहली बात। दूसरी बात, इस तरह की कटिंग्स आपको नहीं करनी है। ठीक है, तो ओवरऑल अगर हम देखें तो क्वेश्चन की जो डिमांड है उसको आपने एड्रेस बिल्कुल भी नहीं किया है, मतलब आप इस क्वेश्चन के कॉन्टेक्स्ट को नहीं समझ पाए हैं। कंटेंट भी आपका पुअर है, आपको उस पर वर्क करना होगा। ठीक है, और जितनी भी डायमेंशन मैंने आपको बताई हैं वो आपको फॉलो करनी होगी। अब फ्रेंड्स, हमारा ये लेक्चर यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। आई होप आपको पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हों तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ लीजिए। ठीक है, हमारे इस वीडियो को लाइक करना न भूलें, साथ ही साथ हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ठीक है फ्रेंड्स, गुड बाय।